माननीय प्रधानमंत्री जी।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आशीष राठौर। एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। अगर आज आप मेरे चैनल पर नए आए हैं, चैनल का कंटेंट पसंद आए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में तीन ऐसी चीज़ें जिनके बारे में मेरे चैनल पे बहुत टाइम से मैं बताता आ रहा हूँ, आज उनका रिजल्ट देखने को मिल रहा है। सबसे पहली चीज़ वैग ट्वेल्व लोकोमोटिव, भारत का सबसे शक्तिशाली या फिर मैं कहूँ वर्ल्ड का सबसे शक्तिशाली लोकोमोटिव में से एक है ये। ट्वेल्व थाउजेंड हॉर्स पावर का इलेक्ट्रिक फ्रेट लोकोमोटिव है ये और एक सौ बीस के एम पी एच की स्पीड से दौड़ सकता है। लगभग इसके सारे प्रोडक्शन की वीडियो आपने देखी होंगी अगर आप मेरी वीडियो देखते आए पहले से, और नहीं देखते आए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इस लोकोमोटिव के बारे में आपको प्लेलिस्ट में जानकारी मिल जाएगी सारी की सारी। साथ में W D F C जो कि पार्ट है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर प्रोजेक्ट का। कल ही मैंने E D F C eastern dedicated freight corridor की एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो, जिसमें आपको कानपुर से लेकर सोननगर तक की एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी मिलेगी और आपको बहुत गर्व महसूस होगा उस वीडियो को देख के। उस वीडियो को जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वो कल ही अपलोड हुई है। तो W D F C जो कि वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है, दूसरी चीज ये है। और तीसरी चीज है दोस्तों high rise O H E section. दुनिया में दोस्तों इंडिया एकमात्र ऐसा देश है जहां पर डबल स्टेक कंटेनर ट्रेन, जिनकी ऊंचाई दूसरी मालगाड़ियों से डबल होती है, उनके लिए O H E infrastructure मौजूद है और W D F C इसी चीज़ पर काम कर रहा है। तो W D F C में high rise O H E section मौजूद है और इंडिया में पहले भी ऐसे ऑपरेशन होते आए हैं जहां पर डीजल इंजन से ट्रेनें चलती हैं, और दुनिया में भी डबल स्टेक कंटेनर ट्रेन को चलाया जाता है, लेकिन वहां डीजल इंजन का यूज़ करा जाता है। लेकिन इंडिया एकमात्र ऐसा देश है दोस्तों जहां पर पहला electric double stack container train का ऑपरेशन वैग ट्वेल्व के द्वारा किया गया था जनवरी दो हज़ार इक्कीस में और दिसंबर दो हज़ार बीस में। वो वीडियो आपने जरूर देखी होगी। W D F C के न्यू अटेली से लेके अजमेर तक ये ट्रायल लिया गया था। तीन सौ इकसठ किलोमीटर का लगभग ये सेक्शन था जो कि कमर्शियली अब खोला भी जा चुका है। मैंने आपको पिछली अपडेट्स में W D F C के बारे में सब कुछ बताया, किस तरीके से भारत के तीन सबसे बड़े port Kandla port, Mundra port, Pipavav port जुड़ चुके हैं दिल्ली एन सी आर के एरिया से, और W D F C का फुल इलेक्ट्रीफाइड सेक्शन भी अब खुल चुका है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया है, लगभग आप मान सकते हैं रेवाड़ी से लेके Palanpur तक और उसके बाद न्यू महेसाना तक सात सौ सत्रह किलोमीटर का सेक्शन खुल चुका है, फुल इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है, और जो हमारे तीन पोर्ट तक कनेक्टिविटी भी इलेक्ट्रीफाइड आ चुकी है। तो दोस्तों इन सभी चीजों का रिजल्ट है, सक्सेसफुल रन हो चुका है दोस्तों वैग ट्वेल्व लोकोमोटिव के साथ में अप टू Palanpur. जी हाँ दोस्तों, न्यू अटेली से लेके न्यू Palanpur रेलवे स्टेशन के बीच में एक ट्रेन सत्रह जून दो हज़ार बाईस को निकली और ये एक फ्रेट ट्रेन थी बी एल सी रेक्स की, जिनके अंदर दो बी एल सी रेक्स का डबल स्टेक ऑपरेशन किया गया था। इसमें एक बड़ी बात कही डी एफ सी ने भी खुद ट्वीट करके, हमने सिंगल वैग ट्वेल्व लोकोमोटिव का यूज करा है। इसका मतलब आप समझ रहे हैं, वैग ट्वेल्व लोकोमोटिव की असली ताकत इस वीडियो में देखने को मिलेगी। हम लोग अभी तक वैग ट्वेल्व के जितने भी operation electric double stack container के देखते आए हैं, उनमें एक वैग ट्वेल्व फ्रंट में लगता था और उसके साथ में एक वैग ट्वेल्व मिडल में भी लगता था, जिससे कि ओवरऑल ऑपरेशन की एफिशिएंसी बढ़ाई जा सके, या फिर इस मिडल वाले वैग ट्वेल्व की जगह वैग नाइन लगा करता था। इस बार उन पहले वाले ट्रायल में भी जितने कंटेनर थे ना, उन कंटेनर से भी ज्यादा कंटेनर इस बार इस रन में यूज किए गए हैं। और जितने मैंने गिने हैं दोस्तों, एक सौ अस्सी कंटेनर मैंने गिन पाए हैं। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताना क्या इतना ही कंटेनर थे। अगर इस कंटेनर की ट्रेन का डबल स्टेक की जगह सिंगल स्टेक ही ऑपरेशन होता तो दोस्तों दो मिनट तक ये वीडियो चलती रहती, लेकिन ट्रेन खत्म नहीं होती। तो ये ऑपरेशन जो हुआ है इसमें एक सौ अस्सी कंटेनर के दो बी एल सी रेक एक के ऊपर एक रखे गए हैं, लगभग नब्बे वैगन का एक रेक रहा होगा। तो दोस्तों इसमें वैग ट्वेल्व की पावर एक अलग ही महसूस हो रही है, कितनी बड़ी ट्रेन को ये आराम से लेके जा रहा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम, भारत माता की जय। आप वीडियो एंजॉय करिए।